Hello everyone, welcome to NETJRF Solutionist. Most awaited admit card आ चुका है Geography के स्टूडेंट का। साथ ही साथ Geography के साथ साथ जो नवंबर 4, 5, 11 और 13 को भी जो एग्ज़ाम्स होने वाले हैं उन सभी के Admit Card NTA ने फाइनली रिलीज़ कर दिए हैं। तो अब इसका मतलब ये बनता है कि अब आप लोगों के एग्ज़ाम्स होंगे और अब कोई भी नया एग्ज़ाम डेट नहीं रिलीज़ होगा। सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यही थी कैंडिडेट की कि क्या कहीं फिर से NTA एग्ज़ाम का नया डेट तो रिलीज़ नहीं करने वाला है। तो जी हाँ, अब इस परेशानी से या इस जो दुविधा है इससे आपको मुक्ति मिल चुकी है कि फाइनली अब आपको जो है दोबारा कोई और नया डेट नहीं मिलेगा। तो आप देख सकते हो ये ऑफिशियल वेबसाइट है NTA UGC NET की, जहां पर कि जून 2020 एग्ज़ाम के Admit Card रिलीज़ हो चुके हैं। आप यहां पर देख सकते हो ऑप्शन आने स्टार्ट हो गए हैं, download admit card for UGC NET June 2020 for examination on 4, 5, 11, 12 and 13 November 2020। तो इसका मतलब है अब आप इस पर क्लिक करके अपने Admit Card को डाउनलोड कर सकते हैं। मैं इस पर क्लिक करता हूं और कुछ इस तरीके से आपको क्लिक करते ही इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर्स अप्लाई करने हैं, अपना डेट ऑफ बर्थ अप्लाई करना है और जो सिक्योरिटी पिन है इसे अप्लाई करना है। तो मैं आपको बताता हूं कि कैसे और किस प्रकार से आपको Admit Card डाउनलोड करने चाहिए, क्योंकि यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है जो स्टूडेंट को काफ़ी परेशान कर रहा है। तो लिए चलता हूँ आपको अपने आ, इस फाइल पर जहाँ पर कि आपको दिखने वाला है कुछ इस तरीके का। तो आगे बढ़ने से पहले आप लोग को बताना चाहूँगा कि हमारा टेलीग्राम चैनल है NETJRFSOLUTIONIST, आप इसे ज्वाइन कर सकते हो किसी भी तरीके के लेटेस्ट मेरे क्लासेस के लिए और इस एग्ज़ाम से रिलेटेड या हायर एजुकेशन से रिलेटेड किसी भी नोटिफिकेशन के लिए। तो आप इसे ज्वाइन करिए टेलीग्राम पे NETJRFSOLUTIONIST। जब आप अप्लाई करोगे, जैसे अपना एप्लीकेशन आईडी आप डालेंगे और उसके बाद अपने डेट ऑफ बर्थ वगैरह डालेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको जो जैसे ही आप अप्लाई करते हो तो आपका एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर विजिबल हो जाएगा और यहाँ पर आपके कैंडिडेट नेम दिखने लग जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा आप डिक्लेरेशन यहाँ पर होगा, डिक्लेरेशन में आई आपका नाम हो जाएगा यहाँ पर और आपका कंप्लीट एड्रेस डिटेल हो जाएगा कि आप कहाँ से बिलोंग करते हैं। ये एक्चुअली अंडरटेकिंग इसलिए भरवाया जा रहा है क्योंकि अभी जो लॉकडाउन के कारण आप देख ही रहो कि जो कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन चल रही है, तो आइडेंटिफाई करने के लिए। वैसे यहाँ पर क्या करना है, कैसे करना है चीज़ों को मैं आपको बता देता हूँ। देखो यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है कि I have read the instructions guideline and relevant order pertaining to COVID nineteen pandemic. So आपको क्या करना है, सब कुछ पढ़ लेना है जो कि इंफॉर्मेशन बुलेटिन में दिया हुआ है NTA UGC NET की वेबसाइट पे, ऑफिशियल वेबसाइट पे।
यहाँ पर आपको लिखा हुआ है नंबर टू, देखो आप यहाँ पर I have in the last fourteen days, क्योंकि ये क्वारंटीन डेज का ड्यूरेशन है तो 14 डेज पे आपको टिक करना है, सिर्फ उन्हीं चीज़ों के ऊपर टिक करना है, उन्हीं ऑप्शंस पे आपको टिक करना है जो आपके ऊपर एप्लीकेबल हो। अगर आपके ऊपर एप्लीकेबल नहीं है तो आपको वो ऑप्शंस क्या कर देने हैं, ब्लैंक छोड़ देने हैं, कुछ भी कुछ भी उसमें एडिशनल नहीं चेंज करना है। देखो टू का ऑप्शन नंबर वन है the following flu like symptoms. अगर आप में अभी कोई फ्लू लाइक सिम्टम्स देख रहे हैं लास्ट फोर्टीन डेज से अगर देख, देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि फीवर, कफ, ब्रेथलेसनेस, या आपको सोर थ्रोट देखने को मिल रहा है, या रनी नोज देखने को मिल रहा है, या बॉडी एक देखने को मिल रहा है, या कोई अदर ऐसा सिम्टम जो इसमें स्पेसिफाइड नहीं है दिए हुए ऑप्शंस में से, बट आपको ऐसा लग रहा है कि आप उस प्रॉब्लम में हो, आपको वो कुछ ऐसे सिम्टम्स दिख रहे हैं, तो आप यहाँ पर टिक कर सकते हो, ठीक है। अदरवाइज अगर आप फिट हैं, हेल्दी हैं, तो कोई डरने की बात नहीं है, आपको किसी भी ऑप्शन को टिक नहीं करना है। Option number B, been in close contact with a confirmed case of COVID nineteen. जैसे कोई पेशेंट है, आप जाने अनजाने उसके कांटेक्ट में आ गए, क्लोज कांटेक्ट का मतलब यहाँ पर स्पेसिफाई किया गया है means being at at, being at less than one metre, जो प्रॉक्सिमिटी होगी वो वन मीटर की होनी चाहिए और जो ड्यूरेशन होना चाहिए वो फिफ्टीन मिनट का होना चाहिए। अगर आपने इतने ड्यूरेशन और, और इतने डिस्टेंस को किसी के साथ क्लोज कांटेक्ट हुआ है, तब आप यहाँ पर क्या करोगे, ऑप्शंस आएंगे। मैं दिखाता हूँ यहाँ पर क्या ऑप्शंस आएंगे। यहाँ पर आपको ऑप्शंस देखने को मिलेंगे येस और नो के ऑप्शन, ठीक है। देखो यहाँ पर आपको येस और नो के ऑप्शन देखने को मिलेंगे। अगर आप क्लोज कांटेक्ट में हैं तो येस कर देना, अगर नहीं है तो नो कर देना। सिंपली कोई भी इसमें एडिशनल आपको ऐड करने की जरूरत नहीं है। सी ऑप्शन जो आप देख रहे हो, not been in close contact with a person suffering from COVID nineteen and am not under mandatory quarantine. अगर अगर यहाँ देखा जाए तो यहाँ पर आप यस कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर पूछा गया not been in closed, ठीक है। तो आप नहीं किसी के कांटेक्ट में आए हो तो इसलिए आपका कोई भी मैंडेटरीली अनिवार्य जो आपका क्वारंटीन पीरियड था उससे भी आप नहीं गुजरे हैं। तो अगर आप नहीं गुजरे हैं तो यहाँ पर लिख देना यस। अगर आप इस कंडीशंस में से पास आउट हो चुके हैं तो यहाँ पर आपको करना होगा नो, ठीक है। ध्यान रखना, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ I am not under mandatory quarantine, तो मतलब आप नहीं हो, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर यस कर सकते हो। लेकिन एक बात और बता दूं मैं, अगर नो भी भर दोगे ना तो कोई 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 प्रॉब्लम नहीं है इसमें, क्योंकि जब आप फाइनल प्रिंट आउट निकालोगे अपने एडमिट कार्ड का, तो मैं दिखाता हूँ कैसा वो दिखता है। इसके बाद थर्ड नंबर देख लेते हैं, ट्रेवल द फॉलोइंग सिटीज। ये आपको एडमिट कार्ड पर मेंशन करना होगा, है ना, आपको खुद से लिखना होगा कि आपने लास्ट फोर्टीन डेज में कौन कौन से सिटीज को ट्रेवल किया था सेंटर पर आने से पहले, एग्जामिनेशन सेंटर पर आने से पहले। अगर ट्रेवल किया था तो ठीक, नहीं किया था तो कोई बात नहीं, नहीं किया ट्रेवल कोई सिटी है ना, तो नो कर देना। लेकिन जैसे मैं हूँ, मैं तो घूमता ही रहता हूँ, तो मैं यहाँ पर येस करता कि मैंने बहुत सारे सिटीज़ घूमे थे इस लॉकडाउन ड्यूरेशन में भी। तब आपको यहाँ पर फाइनल सबमिट करना है। जैसे आप फाइनल सबमिट करोगे कुछ इस तरीके का आपको आ जाएगा undertaking, undertaking submitted successfully and now you can download your admit card. जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपका Admit Card डाउनलोड हो जाएगा। This is a part of admit card. मैंने यहाँ पर सिर्फ उसका एक सेक्शन स्क्रीनशॉट लगाया है। आप यहाँ पर देख पा रहे हो जैसे जैसे आप लोगों ने टिक किया था, इसमें कहीं पर भी जो कि हमने टिक नहीं किया तो इसलिए कहीं पर भी टिक का ऑप्शन नहीं आ रहा, कहीं पर भी नहीं आ रहा, ब्लैंक है सब कुछ, ठीक है। और अदर अगर कुछ भी ऐसी सिचुएशन होती है तो आप यहाँ पर स्पेसिफाई कर सकते हो कि लाइक आप इस प्रॉब्लम से गुजर रहे हो भी फिलहाल। और इसके अलावा देखो यहाँ पर भी ब्लैंक है, यहाँ पर भी ब्लैंक है और थर्ड ऑप्शन भी ब्लैंक था। अगर आप येस करोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, नो करोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस Admit Card आपको डाउनलोड करना है। इसके अलावा अगर आपने सिटी कोई ट्रैवल किया है तो कोई एक सिटी ट्रैवल किया है तो लिख दीजिए, दो सिटी ट्रैवल किया है तो लिख दीजिए, थर्ड सिटी, फोर्थ सिटी, कहीं पर भी ट्रेवल किया है तो लिख दीजिए date of arrival in centre city. जब आप वापस आए हो अपने सेंटर वाले जहाँ पे आप आ, मतलब आपका जहाँ पर सेंटर पड़ा हुआ है वहाँ पर, तो उसका डेट आपको क्या कर देना है, मेंशन कर देना है। अगर नहीं किया है तो कुछ नहीं करना है, सब कुछ ब्लैंक छोड़ देना है, नथिंग, सब कुछ ब्लैंक कर देना है। बस यही है अंडरटेकिंग एप्लीकेशन। और इसी अंडरटेकिंग एप्लीकेशन के आ, कर, आ, फिल करते ही आपका Admit Card क्या हो जाएगा, डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। आप डाउनलोड कर सकते हैं इमीडिएटली, ठीक है। तो अब Admit Card आ चुके हैं आप सभी के। अब आप लोग आश्वस्त हो जाइए, श्योर हो जाइए कि आपके एग्जाम्स होंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। अच्छा, आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि Unacademy पे मैं लगातार क्लासेस ले रहा हूं, फ्री क्लासेस ले रहा हूं, आप सभी लोग आ सकते हैं लेने के लिए। इसके अलावा मैंने बहुत सारे स्पेशल क्लासेस किए हैं आप सभी लोगों के लिए, बहुत सारे स्पेशल क्लासेस किए हैं। वो सभी स्पेशल क्लासेस क्या हैं, फ्री हैं। तो मैं उन सभी स्पेशल क्लासेस के लिंक जो है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप जाकर के उन्हें ओपन करके देख सकते हैं, ठीक है। कोई भी चार्जेस नहीं, कंप्लीटली फ्री है। इससे आपको रिवीजन करने में काफ़ी हेल्प मिलेगा। तो जो रिवीजन करने के लिए स्पेशल क्लासेस वो आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा हमारे प्लस कोर्सेज भी चल रहे हैं Unacademy पे। Geography के स्टूडेंट हो तो आप ज्वाइन कर सकते हो डिटेल कोर्सेज के लिए, Geography को एक्सेस कर लिए करने के लिए न्यू बैच स्टार्ट हो चुके हैं अगले एग्जामिनेशन के लिए, और इस एग्जामिनेशन के लिए भी आप तैयारी कर सकते हैं। तो अगले एग्जामिनेशन के लिए ज्वाइन करना है तो Unacademy प्लस ज्वाइन करिए और यहाँ पर आपको चूज़ करना है, <clears throat> प्लान चूज़ करना है, कोई भी एक प्लान चूज़ करना है जो मैक्सिमम ड्यूरेशन का हो, इससे आपकी कंप्लीट प्रिपरेशन हो सकती है। अप्लाई करना मेरा रेफरल कोड अभिषेक जे, जिससे कि आपको डिस्काउंट मिल जाएगा एडिशनल टेन परसेंट का, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में और डिस्कशन करेंगे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट चीज़ों को। वैसे हमारी क्लासेस डेली होती हैं अपने चैनल पर ही, आप उन्हें भी देख।